So hello traders, welcome back to your channel Trading University. जैसा कि ट्रेडर आपके लिए मैंने एक स्ट्रेटजी बताई थी जिसमें मैंने पोजिशनल सेटअप के बारे में डिस्कस किया था, तो उसकी पहले वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल के रखी है, अगर आपने नहीं देखी है तो प्लीज़ मेक श्योर आप उसको जाके देखिए। उसमें मैंने आरएसआई क्या होता है इसके बारे में डिस्कस किया था। आज हम लोग जानेंगे Rsi डाइवर्जेंस के बारे में कि डाइवर्जेंस क्यों आते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। तो पहला क्या था, स्विंग सेटअप यूजिंग आरएसआई। तो ये अगर वीडियो आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, आप उसको जाके देख सकते हैं। आरएसआई डाइवर्जेंस, ठीक है, आरएसआई डाइवर्जेंस, ये डाइवर्जेंस होते क्यों है? जब मार्केट एकदम एक्सट्रीम पे पहुंच जाता है, जो एग्जिस्टिंग ट्रेंड होता है वो एकदम एक्सट्रीम पे पहुंच जाता है, तो भाई देखिए मार्केट में क्या है, प्रॉफिट बुकिंग आनी है। मार्केट हमेशा प्रॉफिट बुक करते हुए चलती है, ठीक है, मार्केट स्विंग नीचे की तरफ देते हुए चलती है, वो एक साथ कभी ऊपर जा नहीं सकती। तो तभी जब मार्केट एकदम एक्सट्रीम में पहुंचने के बाद वहां पे आप देखेंगे जितने भी मोमेंटम इंडिकेटर है सब पे डाइवर्जेंस आते हैं, ठीक है। तो आइए जानते हैं आरएसआई डाइवर्जन क्या होते हैं। They are the detours, means existing trend में कंटिन्यू टू पॉज और प्रॉफिट बुकिंग। इसी का मतलब है कि भाई एग्जिस्टिंग ट्रेंड है उसमें या तो वो पॉज लेगा, उसमें करेक्शन आएगा, या तो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आएगी, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग जब आएगी तभी मार्केट ऊपर जाएगी, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे जो एकदम हाई पे बेचना चाहते हैं, नीचे में लिए हो तो अपने हाई पे प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, क्योंकि उनका भी ये सोचना होता है कि भाई इतना हाई चला गया मार्केट यहाँ से गिर सकता है, ठीक है। तो इस वे में प्रॉफिट बुकिंग आती है, ठीक है। अब डाइवर्जेंस क्या होता है, जब प्राइस और जो इंडिकेटर है आरएसआई वो ऑपोजिट मूव करते हैं तो उनको डाइवर्जेंस कहते हैं, ठीक है। प्राइस कहीं और जा रहा है और इंडिकेटर कहीं और जा रहा है तो उसको डाइवर्जेंस कहते हैं, ठीक है। I hope आपको यहाँ तक वीडियो में बहुत क्लियरली समझ में आएगा कि आरएसआई डाइवर्जेंस क्या होता है, ठीक है। अब टाइप्स ऑफ डाइवर्जेंस की बात करें, देखिए टाइप्स ऑफ डाइवर्जेंस में होते हैं तीन तरह के डाइवर्जेंस, एक होता है स्ट्रॉन्ग, एक होता है मीडियम, एक होता है वीक। हम लोग बात करेंगे स्ट्रॉन्ग और मीडियम के बारे में, क्योंकि हमारा जो सेटअप है वो स्ट्रॉन्ग और मीडियम से ही बना है। हम लोग को वीक से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वीक से हम लोग ट्रेड करते भी नहीं है और वीक मार्केट में चलता भी नहीं है, तो फिर क्या ही मतलब उसके ऊपर बात करके और वीडियो का बढ़ा के, ठीक है। तो हम लोग सिर्फ दो चीज़ के बारे में बात करेंगे, स्ट्रॉन्ग एंड मीडियम के बारे में, ये दोनों इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आगे। तो स्ट्रॉन्ग डाइवर्जेंस में भी एक होता है बुलिश डाइवर्जेंस, एक होता है बेरिश डाइवर्जेंस। अब देखिए बुलिश डाइवर्जेंस आपको समझना होगा कि बुलिश डाइवर्जेंस क्या होता है। बुलिश डाइवर्जेंस का मतलब है मार्केट हायर हाई गया है, मार्केट हायर हाई जा रहा है, ठीक है। सॉरी, बुलिश डाइवर्जेंस को आप अब देखिए आपको समझना होगा बुलिश डाइवर्जेंस क्या होता है। बुलिश डाइवर्जेंस ये होता है कि मार्केट नीचे आ रहा है, ठीक है, और यहां से अगर ये डाइवर्जेंस आता है तो आप ये कह सकते हैं कि भाई यहां से मार्केट अप ट्रेंड में जा सकती है, या फिर उसका जो ट्रेंड है वो बुलिश से, जो बेरिश ट्रेंड था वो बुलिश में कन्वर्ट हो सकता है, इसी को कहते हैं बुलिश डाइवर्जेंस, ठीक है। अब बेरिश डाइवर्जेंस क्या होता है, मार्केट भाई मार्केट ऊपर ही जाती जा रही है, वहां पे अगर आपको बेरिश डाइवर्जेंस आता है तो वहां से आप समझ सकते हैं मार्केट में हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग आए, तो उसको कहते हैं बेरिश डाइवर्जेंस, ठीक है। तो दो तरह के स्ट्रॉन्ग डाइवर्जेंस में भी दो पार्ट होते हैं, एक होते हैं बुलिश, एक होते हैं बेरिश। चलिए अब डिस्कस करते हैं कि बुलिश डाइवर्जेंस क्या होता है। देखिए प्राइस जो है, ये जो आपका प्राइस है, ये आपका प्राइस है, ठीक है, प्राइस आपका लोअर लो लोअर हाई बना रहा है, मींस वो नीचे गिरता जा रहा है, ठीक है। बट आरएसआई, आरएसआई इंडिकेटर क्या शो कर रहा है, हायर हाई, ठीक है, या फिर हायर लो, ठीक, वो हायर लो शो कर रहा है। मार्केट में क्या हो रहा है इसको फिर से समझ लीजिएगा, मैं आपको एकदम डिटेल में ऐसे अच्छे से ड्रॉ करके बता देता हूं फिर से आपके सामने। मार्केट ऐसे गिर रही है, प्राइस ऐसे गिर रहा है और आरएसआई ऐसे जा रहा है, ठीक है। प्राइस नीचे की तरफ, आरएसआई ऊपर की तरफ, तो ये शो कर रहा है कि मार्केट में बुलिश डाइवर्जेंस है, ठीक है। मार्केट हो सकता है यहाँ से अब ऊपर की साइड रुख करे, ठीक है। तो आपको रेडी रखना है, अगर आपने ऊपर में पोजीशन ली है तो यहाँ प्रॉफिट बुक करो, यहाँ पे नई पोजीशन डालो, ठीक है। बट ये नोट करिएगा, खाली डाइवर्जेंस के ऊपर ट्रेड नहीं करना, क्योंकि हमारे सेटअप में खाली डाइवर्जेंस नहीं यूज हुआ है, ठीक है। हमारे सेटअप में हम लोग लिक्विडिटी कॉन्सेप्ट को भी जब पढ़ लेंगे तब आपको मैं उसको चार्ट पे समझाऊंगा, तो आपको प्रॉपर वे में समझ आएगा कैसे इस सेटअप को यूज करना है, ठीक है। और इसका हम लोग चार्ट पे एग्जाम्पल भी देखेंगे। चलिए, बेरिश डाइवर्जन, बेरिश डाइवर्जन क्या होता है भाई, मार्केट जब हायर हाई लगा रहा है, ठीक है, ये देखिए हायर हाई की साइड ऊपर जा रहा है और आरएसआई नीचे जा रहा है, ठीक है, आरएसआई आपका नीचे जा रहा है, तो इसे कहते हैं बेरिश डाइवर्जेंस, ठीक है। तो अगर यहाँ पे इसका मतलब ये होता है कि अगर आपने नीचे में पोजीशन बनाई है तो ऊपर में आके प्रॉफिट बुक करिए, क्योंकि यहाँ से मार्केट करेक्ट हो सकती है। चलिए नेक्स्ट उस पर चलते हैं। अब मीडियम डाइवर्जेंस पे आते हैं। मीडियम डाइवर्जेंस बहुत सिंपल होता है, अगर आपने सुना ही होगा डबल टॉप डबल बॉटम क्या होता है। अगर आपने हमारी डबल टॉप डबल बॉटम की वीडियो नहीं देखी है तो मैंने आप जाके उसको देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, आपको उससे समझ में आएगा double top double bottom pattern क्या होता है, ठीक है। तो प्राइस में क्या बनता है, डबल टॉप बनता है, ठीक है। और आरएसआई क्या दिखा रहा है आपका, ये डाउन ट्रेंड दिखा रहा है, तो इसी को कहते हैं बेरिश डाइवर्जेंस, ठीक है। प्राइस में डबल टॉप बना, आरएसआई पहले ही शो कर दिया कि भाई इस बेरिश डाइवर्जेंस हो गया, क्योंकि वो लोअर लो बना दिया। तो यहाँ से क्या होता है, प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, ठीक है। तो आप इसको डबल टॉप को कैसे ट्रेड कर सकते हैं, आप आरएसआई की मदद से भी डबल टॉप को भी ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। कैसे ट्रेड करना है मैंने आपको वीडियो में बता के रखा है, आप प्लीज उसको जाके देखिएगा। और उसमें अगर आप आरएसआई इंडिकेटर यूज कर देंगे तो आपकी एक्यूरेसी और अच्छी हो जाएगी। उसमें भी मैंने बताया कि ट्रैप trading कॉन्सेप्ट को कैसे लगाते हैं, ठीक है, उसमें ट्रैप trading कैसे करते हैं, ठीक है। तो अगर आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए, उसमें एडिशनल कुछ कंफर्मेशन चाहिए, तो आप आरएसआई को उसमें यूज कर सकते हैं। चलिए अब बुलिश डाइवर्जन की बात करते हैं। मार्केट क्या बनाता है, डबल बॉटम बना रहा है, ठीक है, और आरएसआई क्या बना रहा है आपका, हायर हाई बना रहा है, तो इसे कहते हैं बुलिश डाइवर्जन। और इसको भी मैंने आपको अलग से वीडियो में समझाया है कि बुलिश डाइवर्जेंस या फिर ये डबल बॉटम पैटर्न को कैसे ट्रेड करते हैं। अगर उसमें आप आरएसआई लगा देंगे तो देखिए अच्छा हो जाए, आपकी एनएसए और अच्छा है। देखिए शेयर मार्केट में हर एक चीज़ को रिलेटेड है, ठीक है, एक से एक, एक से एक चीज़ सब को रिलेटेड है, तो आपको सारी चीज़ें स्टडी करनी आनी चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने आपको बता दिया कि स्विंग सेटअप जो आपका था कि कैसे था। अब इसको हम लोग चार्ट में समझते हैं कि Rsi डाइवर्जेंस को देखते हैं और देखते हैं मार्केट में उसके बाद हुआ क्या, ठीक है। याद रखिए आपको सिर्फ डाइवर्जेंस पे ट्रेड नहीं करने हैं, मैं आपके साथ पूरा सेटअप डिस्कस करूंगा तब आपको जाके ये ट्रेड लेना है, ठीक है। और ये हमारा चार्ट है, ये Upstox का अकाउंट है। अगर आपके पास Upstox का अकाउंट नहीं है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से ओपन करा सकते हैं। बहुत ईजी टू यूज, बहुत यूजर फ्रेंडली अकाउंट है, बहुत ही सिंपल हो जाएगा। चलिए मैं आपको यहाँ पे अब बताता हूँ आरएसआई देखिए कहाँ से प्लॉट होता है। आप यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे सारी चीज़ें स्टडी यहाँ पे दिया हुआ है, टू आवर्स व्यूज डिस्प्ले। तो आपका देखिए इसमें से चार्ट फ्रेम डिस्कस हो जाता है। चलिए इसको वन आवर कर लेते हैं, ठीक है। आपका यहाँ से व्यूज़ में आप देख सकते हैं कि जो आपका सेव्ड व्यू है वो दिखा देगा। डिस्प्ले में आपको आपका कैंडल बार जिस पे आप सेटअप जिस पे यूज़ करना चाहते हो वो दिखा देगा। तो सबसे अच्छी होती है कैंडल बार, मैंने कैंडल बार जैसे लगा दिया। और स्टडीज़ में आप आ जाके यहाँ पे आरएसआई प्लॉट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे तीनों चीज़ें लिख कर आ रही हैं, ठीक है, आरएसआई, Rsi डाइवर्जेंस और स्टोकास्टिक। तो हमें डाइवर्जेंस को प्लॉट नहीं करना है, हमें सिर्फ सिंपल आरएसआई करना है, क्योंकि हम लोग सिर्फ दो उस पर ट्रेड करेंगे, एक तो स्ट्रॉन्ग डाइवर्जेंस और मीडियम डाइवर्जेंस पे, ठीक है। बाकी बी कॉल हमें चाहिए नहीं, तो इसमें सब इंक्लूडेड रहेगा, तो हम लोग सिर्फ आरएसआई पे करेंगे। हमने आरएसआई लगाया। अभी ये देखिए ऑटोमेटिक सेटिंग एटी ट्वेंटी की लिख करके आई है इसमें, ठीक है। मैंने आपको स्टार्टिंग वीडियो में बताया था सेवेंटी और थर्टी, बट एक्चुअल में हम लोग को क्या इसमें सेटिंग को यूज़ करना है, हम लोग को एटी का लेना है टाइम पीरियड और नीचे वाले का हम लोग को रहना है ट्वेंटी फाइव, ऊपर वाले का हम लोग को एटी और नीचे वाले का ट्वेंटी फाइव, ये हम लोग को टाइम पीरियड लेके चलना है, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं डाइवर्जेंस देखने की कोशिश करते हैं कहाँ पे आए। देखिए पहले ही हम लोग को चार्ट पे डाइवर्जेंस दिख रहा है, ये करंट आपका लाइव चार्ट है, ठीक है। जब देखिए क्या हुआ, मार्केट, मार्केट हायर हाई बनाया है, ठीक है, मार्केट हायर हाई बनाया और आरएसआई देखिए, इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, ठीक है। आरएसआई देखिए lower low market higher high. तो मैंने आपको क्या बताया था, जब डाइवर्जेंस आए, चाहे बुलिश आए बेरिश आए, तो मार्केट का ट्रेंड नहीं बदलता है, ठीक है। मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आती है, ये बात हमेशा याद रखिएगा। तो हो सकता है करेक्शन आए, तो अगर आपने नीचे लिया तो आपको क्या करना है, ऊपर में प्रॉफिट बुकिंग करना है। कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा, कौन सी कैंडल देखना है वो भी मैं बताऊंगा कि किस कॉन्सेप्ट पे हम लोग ट्रेड करेंगे। अभी के लिए समझिए आरएसआई डाइवर्जेंस कैसे प्लॉट करते हैं, ठीक है। ये आपको दिखा है यहाँ पे डाइवर्जेंस एकदम कि कितना ईजी आया। इस पर ट्रेड क्या बनाना है वो मैं बाद में बताऊंगा, अभी आपको सिर्फ डाइवर्जेंस पकड़ने सीखने हैं। चलिए ये तो हो गया बेरिश डाइवर्जेंस, एक बुलिश डाइवर्जेंस भी देख लेते हैं। ये देखिए आपको सामने ही काफ़ी फ्रीक्वेंट सेटअप है ये, आपको काफ़ी फ्रीक्वेंटली ये मिलेगा, आपको अच्छा ट्रेड बना के देगा, ठीक है। थोड़ा सा इसको नीचे कर देते हैं, इसकी वैल्यू को थोड़ा ऊपर दिखा आपको, प्राइस लोअर लो आरएसआई है और मार्केट यहाँ से। तो अगर आपने ये देखते हुए ट्रेड लिया होता, ठीक है, तो आपको देखिए कितने कम पॉइंट में आपको वन थाउजेंड का कम से कम मूव मिलता। तो इंडेक्स पे वन थाउज़ेंड का मूवमेंट बहुत बड़ा है, ठीक है। कितने शॉर्ट पीरियड में आपको मिलता है, ये वन आवर का टाइम फ्रेम है। तो ये तो हो गया आपका बुलिश डाइवर्जेंस के बारे में। आई होप आपको इस वीडियो में समझ में आया होगा कि डाइवर्जेंस को कैसे ट्रेड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए ताकि उन्हें भी ये वैल्यूएबल नॉलेज मिले। हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।